नमस्कार मैं अमन और आप देख रहे हैं WK News 40 साल की मुस्लिम महिला 10 साल में 25 मर्दों के साथ घर से भाग गई और हर बार लोटने पर शोहर कर लेता कबूल अब आप सोच रहेंगे कि भाईया ये कैसी लड़की है या फिर कहें ये कैसी मुस्लिम महिला है जो हमेशा भागती है और जब घर आती है तो शोहर भी उसे कबूल कर लेता है ये घटना सुनकर आप हैरान रह जाएंगे हैरान करने वाली ये घटना असम के नगाओ की है महिला ढिंकी रहने वाली है वीड़ा रिपोर्ट के मुताबिक आखरी बार जब अपने घर से भागी थी तो अपने तीन महिने के बच्चे को पडोसी के घर पर छोड़ गई थी हर बार वापस लोटने पर शोहर उसे सिवकार कर लेता भागने के बाद वा जब भी वापस आती तो दोबारा ऐसा नहीं करने का वादा करती लेकिन बाद में फिर भाग जाती रिपोर्ट के मुताबिक महिला के तीन बच्चे हैं इन्वे सबसे छोटा केवल तीन महिने का है अभी हाली में वो अपने ही गाउं के एक व्यक्ती के साथ भाग गई थी घर से भागते वक उसने अपने तीन महिने के बच्चे को पडोस की घर छोड़ दिया और कहा कि बखरीयों के लिए चारा लाने जा रही हूं जाते जाते अपने 22,000 रुपे और कुछ गहने भी साथ ले गई अब वो कौन सी बकरी के पास गई ये तो सभी जानते हैं महिला के पती के मुताविक आखरी बार इसी महिने वो 4 सितंबर को भागी थी वो ये पती कहता है 2011 में हमारा निकाह होने के बाद 10 सालों में मेरी बीवी लगबग 25 बार दूसरों के साथ भागी है हर बार परिवार में वापस आने के बाद उसने वादा किया कि वो फिर से ऐसा नहीं करेगी लेकिन अब तक वो आपना वादा निभाने में सफल नहीं हो पाई है आपको बता दे मुझुफित दिन आगे कहते हैं कि कभी मेरी बीवी ने दावा किया है कि वो अपने रिष्टेदारों के घर गई थी कभी उसने कहा कि वो अपने बीमार रिष्टेदारों को देखने गई थी मैं उसे सिवकार करूँगा क्योंकि मैं उसे सच्चा प्यार करता हूँ और हमारे तीन छोटे बच्चे भी हैं अगर मैं अपने बीबी को सिवकार नहीं करता तो उनकी देखवाल कौन करेगा मैंने कानूनी और दूसरे परिशानियों से बचने के लिए पुलिस में कोई शिकायत दर्ज नहीं करा है महिला के दो नाबाल एक बेटे और एक छोटी बेटी है उसकी सबसे छोटे बेटे के उमर महस तीन महिने है और सबसे बड़े बच्चे के उमर छे साल उसका दूसरा बेटा तीन साल का है मुस्लिम बहुल सुदर ढिंग लहकार गाउं में पडोसियों के मताब एक महिला के गाउं के कई यूख से उसके अवेट सम्मन दी है और वा अलग अलग प्रेमियों के साथ भाग जाती है बाद में कुछ हफते या मैनों बाद घर वापसी आती है और कहती है अब आपकी क्या रहा है इस पूरी खबर को लेकर हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए और इसी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहें वीके निउस